दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मेथी के दाने के उपयोग के बारे में और इसकी मात्रा के बारे में। तो दोस्तों, इसे यूज़ करने के लिए आपको रात में एक गिलास पानी में 30 ग्राम की मात्रा भिगोकर सुबह इसका सेवन करना चाहिए। आगे इसके विस्तृत वर्णन के बारे में हम बात करेंगे।
हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे मेथी के बीजों के बारे में और उसके उपयोग एवं उसके तत्वों के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मेथी के बीज और मेथी की पत्तियाँ इतने लाभकारी है जिसकी आप कल्पना नहीं कर सकते। दोस्तों, मेथी के बीजों में पाए जाने वाले तत्व पानी, ऊर्जा, protein, carbohydrate, fibre, folate, sodium, potassium, magnesium, selenium, vitamin C, thiamine, vitamin A, fatty acid, vitamin B इत्यादि कई भरपूर तत्व होते हैं, जिसके कारण इसकी गुणवत्ता काफ़ी बढ़ जाती है। मेथी जहाँ खाने में स्वादिष्ट है, वहीं आयुर्वेद के नज़रिए से भी इसके कई फायदे हैं। भारत में सदियों से इसके पत्ते और दानों को आयुर्वेदिक औषधि के रूप में प्रयोग किया जा रहा है। इससे स्वास्थ्य को बेहतर बनाए रखने में मदद मिलती है। वहीं अगर कोई बीमार है तो इसके गुण इसे ठीक करने में भरपूर उपयोगी होते हैं। मेथी एक प्रकार की खाद्य सामग्री है जिसे कई तरह से आहार में उपयोग किया जाता है। इसके हरे पत्ते को सेवन सब्जी के रूप में किया जाता है, वहीं भोजन बनाते समय इसके दानों का उपयोग किया जाता है। मधुमेह से राहत। मधुमेह के मरीजों को खान पान पर खासतौर से ध्यान देना चाहिए। ऐसे लोग अपनी डाइट में मेथी के दाने शामिल कर सकते हैं। दोस्तों, मेथी के दाने शुगर की मात्रा को नियंत्रित करते हैं, साथ ही यह टाइप टू मधुमेह के रोगियों में भी इंसुलिन प्रतिरोध को भी कम करने का काम करते हैं। वहीं एक दूसरे शोध के मुताबिक मधुमेह पर इसका लाभदायक असर उसमें मौजूद हाइपोग्लाइसेमिक प्रभाव के कारण हो सकता है। इसे रक्त में शुगर की मात्रा को कम करने के लिए जाना जाता है, इसलिए सामान्य रक्त शुगर वालों को इसका अधिक मात्रा में सेवन करने से बचना चाहिए। मेथी के बीजों का प्रयोग शरीर में कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने से उत्पन्न समस्या को रोकने में किया जाता है। कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने के लिए मेथी का उपयोग एक अच्छा विकल्प है। दरअसल एक वैज्ञानिक अध्ययन के अनुसार मेथी के दानों में नारिंगेनिन नामक फ्लेवोनॉइड पाया जाता है। यह रक्त में लिपिड के स्तर को कम करने का काम करता है। साथ ही इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं, जिसके कारण मरीज का उच्च कोलेस्ट्रॉल कम हो जाता है। इसलिए कहा जा सकता है कि मेथी के बीज का लाभ कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए किया जाता है। अर्थराइटिस का दर्द। उम्र बढ़ने के साथ साथ जोड़ों में सूजन होने लगती है, जिस कारण असहनीय दर्द हो सकता है। इससे जोड़ों का दर्द या फिर अर्थराइटिस कहा जाता है। इसे निपटने के लिए मेथी एक रामबाण नुस्खा है, जिसे सदियों से इस्तेमाल किया जा रहा है। मेथी में एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं। ये गुणकारी तत्व जोड़ों की सूजन को कम करके आर्थराइटिस के दर्द से राहत दिलाने में मदद करते हैं। मेथी में आयरन, कैल्शियम और फास्फोरस भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसलिए मेथी के औषधीय गुण से हड्डियों व जोड़ों को जरूरी पोषक तत्व मिलते हैं, जिससे हड्डियां लंबे समय तक स्वस्थ व मजबूत रह सकती है।
हृदय के लिए हृदय बेहतर तरीके से काम कर सके, इसके लिए मेथी का उपयोग करने की सलाह दी जाती है। जो लोग नियमित रूप से मेथी का सेवन करते हैं उन्हें दिल का दौरा पड़ने की आशंका ना के बराबर हो जाती है और अगर दौरा पड़ भी जाए तो जानलेवा स्थिति से बचा जा सकता है। विभिन्न शोधों में पाया गया है कि मृत्यु दर के पीछे दिल का दौरा पड़ना एक प्रमुख कारण होता है। मासिक धर्म में फायदेमंद। महिलाओं को मासिक धर्म के दौरान असहनीय दर्द से गुजरना पड़ता है। ऐसी स्थिति में मेथी खाने से आपको इस समस्या से निजात मिल सकती है। मेथी दाने से बना पाउडर राहत दिलाने में कारगर काम कर सकता है। साथ ही मेथी के दाने मासिक धर्म से जुड़ी अन्य समस्याओं से राहत दिलाने में भी मदद कर सकते हैं। कैंसर कैंसर एक घातक रोग है, इसलिए इस समस्या से बचे रहना ही बेहतर है। इसके लिए मेथी के बीज कारगर हैं। एक मेडिकल रिसर्च के अनुसार मेथी में एंटी कैंसर प्रभाव पाए जाते हैं जो कैंसर की समस्या को दूर रखने का काम करते हैं। हाँ, अगर कोई कैंसर से पीड़ित है तो उसे बिना किसी देरी से डॉक्टर इलाज करवाना चाहिए। बढ़ता है स्तनों में दूध। प्रसव के बाद नवजात के लिए मां के दूध से बेहतर कुछ नहीं होता है। ऐसे में स्तनपान कराने वाली महिलाएं मेथी या मेथी के बीज से बनी हर्बल चाय का सेवन कर सकती है, जिससे उनकी स्तन की दूध बढ़ने लगेगी। वजन घटाने के लिए अगर कोई वजन कम करना चाहता है तो उसके लिए मेथी का उपयोग सहायक सिद्ध होगा। दरअसल मेथी शरीर में फैट को जमा होने से रोकने का काम करती है। इसमें फाइबर की काफ़ी अच्छी मात्रा पाई जाती है जो आहार को पचाने के साथ ही भूख को शांत रखने का काम कर सकती है। स्वस्थ किडनी। कई वैज्ञानिक शोधों में इस बात का दावा किया गया है कि किडनी के लिए मेथी फायदेमंद है। मेथी को अपने भोजन में शामिल करने से किडनी अच्छी तरह से वर्क करती है। मेथी के दानों में पॉलीफेनोलिक फ्लेवोनाइड पाया जाता है जो किडनी को बेहतर तरीके से काम करने में मदद करता है। साथ ही ये किडनी के आसपास एक रक्षा कवच का निर्माण करता है, जिससे इसके रोल या सेल नष्ट होने से बच सकते हैं। उच्च रक्तचाप कई तरह की बीमारियों का कारण बन सकता है, जिनमें हृदय की संभावना भी शामिल है। मेथी के औषधीय गुण इस समस्या को दूर करने में सहायक होते हैं। टेस्टोस्टेरोन बढ़ाने के लिए अगर कोई ये सोच रहा है कि मेथी खाने से क्या होता है तो हम यह बता दें कि इसके सेवन से टेस्टोस्टेरोन में वृद्धि हो सकती है। एक शोध के मुताबिक मेथी के गुण हार्मोनल के रेगुलेशन में उपयोगी माने गए हैं। मेथी शरीर में एस्ट्रोजन के उत्पादन को रोककर टेस्टोस्टेरोन के स्तर को बढ़ाती है। पुरुष के शरीर में टेस्टोस्टेरोन का स्तर बढ़ाने से मांसपेशियों का विकार होता है और शारीरिक क्षमता में वृद्धि होती है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हमारी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए बेल आइकन पर प्रेस कीजिएगा और नोटिफिकेशन को ऑन कीजिएगा।